वीडियो को डारेक्ट शुरू करते हैं ताकि ज्यादा लंबा वीडियो नहीं हो सबसे पहले आपको विंडो प्लस आर प्रेस करना है और वहां पे लिखना आपको परसेंट 10% जिससे टेंपरेरी फाईल का फोलডर खुल जागाए तो आपको इस पएल्ले घ्र्ले लिखना नहीं है दोग्लोट करने की करना है वीडियो च्ले करिके न करके एहां मैं होर पूर्न करना जैसा कि मैंने खُल्ट अदर यह सब कुछ था मिस्के बाद आपको यह फोल्डर को उपन करके रखना बसल इस फोल्डर को अंदर नहीं करना लेगी तो यह बहुत इंपोर्टेंट अग्यों फड़र को कपी कर लेका को अगर आपको फोल्डर को आपको इसमें कोफी कर लेना है अगर आपको यह दोनों फोल्डर एक्सटेक्ट नहीं होते हैं तो इसका आपको को सोल्युइशन आगे बताओं गार्व फोल्डर को एक नए फोलडर आपके डेस्कुडप में बना ले को आफे पीने खेंगा और जो अफोल्डर के अंदर आपको जो ब्लुइश्टेक्स इंस्टलर देखने को मिल जाएगा अप जेसे ही क्लिक करो तो कुछ इस प्राकर का आपको देखने को मिलेगा जो कि हमको चेंज करना तो एक बार इंस्टॉल होने के बाद आपको कोपी कर लेते हैं उसके बाद आपको MSI प्लेयर को पूरा ही डिलीट कर देना है याद रखो जो मैंने आपको टेंपरीरी फाइल में से जो फोल्डर बता है तो अपने जहां पर मेरा आपको मेरा फोट के साथ रिप्लेस करना है उस वाले बे weten को ठीके तो मैं यहाँ से मेरे फोट को कट कर लेता हूं और अपाए पेस्ट कर दूंगा की यह बहुत बढ़ा मेरा बे बेरा बोड़ा पर ऐता मिरो ने उसको मुण पर्ण बैषित्पकर देना है उसके फु चले जाना है और यहां पर आपको देखो नीचे है एक ऐसा ओप्चन देखने को मिलगा फॉर्माट कौन सा तो इसको आपको JPE फॉर्माट में कर देना यहां तो पी एंज या फिर फोल्डर में आपको मिल सकता है तो आपको उस पर जाना है और जो आपका इंस्टोलर वाले हो आपको इस पर एक बार क्लीक करके जिया करें रिप्लेस कर दूर्सें है को किया आपको अपका फोटा कर का इसको करोगे हापा इसक करो चाने को मिल जाए furnace करोगे तो को एडिट है नहीं है रिख सेगा है लाइक सब ब्लकुली मेरा फोटो चलो फोटो वाली बात होगी हमने एक चीज़ चेंज कर जी लेकिन अभी इसके अलाव जो हमें यह तीम से यहां पर इंस्ट्रोल वाला बटन का कलर दिख रहा है आपको यह साइड में प्लेयर इंटो ब्लुटेक्स दिख रहे हम इन सब को कैसे चेंज करें वो भी मैं आपको देताओ आपको इसके आपको तैफोटोजोप में चले जाना है कोई सबी फोटанич कर सुबुटोर उसमें चले जाना है पिर आपको डेखो मेंने जैसा देसकटोप पर ही उसको फाइलट थी उनको एक नए फोल्डर बना कर को पि किया था और यहां सब यह उन्सा भी लोगो वो में लेता हूँ अब देखो मेरो को यह ब्लूष मोली jestex वालीोकेशन है तो महां पर मिलेगी जह पर आपको जो मिनने लिखाया भताया थी आपको जो कोपी करना था जहानपर आपने कोपी गिया वहां पर मिले आ उसके पात जो मेरा भीचिक्स इसको भी मिटा देता हूं कि मैंने यहां पर मेरा लोगो लगा दिया है जो कि 10 के सब्सक्राइबर के लिए मैंने special लोगो बनाया था जल्द से 10 के सब्सक्राइब कर दोया ताकि मैं यह यह लगा सको अपने चैनल पर और उसके बाद देखो यहां पर मैंने MP 70 टेक लिए ऐसे प्लेस कर दिया फाइल लोकेशन वाली चीज को आप ध्यान से ही समझना क्योंकि बहुत ज़्यादर डीप में बता नहीं सकता है इसके बाद आपको फिर सेट्स वाले फोल्डर में आ जाना और यहां पर आप देखो जितनी भी चीज आप चेंज करना चाहते हो मैं आपको एक इसकी के उपर आपको फोटो को पेस्ट कर देना फिर उसके बाद जिस भी फोल्डर से श्को रिप्लेस करना चाहते है कर सकते हो अब जैसमीने फाइल मैंच वह यह को दिख प्लेस्ट जन्च जा इसको आपको ऑम ठीकलर तो ब्लुट्ट कट्यों मैं यह और 6 को यार्श प बनाया था मैं उस वाली फोल्डर को मैं यहां पर मतलब उस चीज को मैं ले लेता हूं तो मैं यहां पर वह आला सिलेक्ट कर लेता हूं मैं तो मैं यह वाला जो मेरे टेन के हो जाएंगे सब्सक्राइबर तो मैं यह वाला बेनर को चेंज कर लूँगा तो अभी तो मैं आपको समझाने के लिए मैंने कुछ मेरे पास ज्यादा असेट्स नहीं थी इसलिए मैं इसी फोल्डर को उपन कर लिया तो आप देख सकता है किते ना बड़ा है मतलब मेरे उस वाली साइट से बहुत बड़ा तो मैं यहां से इसको कोपी कर लूँगा और इसको मैं पेस्ट कर दूँगा उस वाले इस्टिकर के ऊपर ही ठीक हम नया कोई साइश्टिकर नहीं बनाएंग देखने में दूंट में दिक्कत आए तो आपको वही पर आपको जाना है जहां पर आपने जो टेम्परेरी फाइल से कोपी किया था इनकी साइच के ऊपर करके इसको मैं से वेस वापिस से कर देता हूं से यहां पर अपर ट्रांसवर्म अपला होगा आप देखो यह वाली यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा एक इंस्टॉलर वाले फोटो ओलरी जो है तो मैं उसको रिपलेस कर दूंगा इसके बाद में अगर चेक करूंगा तो यहां पर मेरा फोटो चेंज हो चुका है लेकिन अगर हम चाहें कि और भी कुछ भी मुझे और भी फोल्डर क केर्ट गलर के करदो हो तो आप हम इंतु की सब्सक्राइब करते हैं तो छिफ मेरा फोटो ऑनल्रगाई था को इसके बाध मेरा यहां पर मिरा फोटो टार मेरा फोटो जा वर्टो खेंज है लेकिन इहां पर हमने की मेरा बानर लगाया था घुल्ड़्ु शिक्वीं मेरा य इसमें यहां पर यलो गलर हो गया है जहां पहले रेट गलर आता था था इसे ही इस असेट वाले फोल्डर में बहुत ज्यादा है जिसे पाना पेचकर फोटो तो जिनको भी चेंज करना जाते हो उनको आप महां से चेंज कर सकते हो जितने को आप चेंज करके उनको रिप्लेस अब आपको एक ऐसा देखने को मिल जाएगा उसी फोल्डर में अब तू heal Therapy Freed आपको थीम फाइल वाले को open with the notep gard कर लएक तीगा थीम którzy नीचे देखने को क्लिसके बाद आपको नीचे को क्ल्डर है अब तो इसमें यहां पर इस दिए लिखा रहा है और यहां पर इस चीज को अच्छा ही यहां लोगलर में करना जातों ब्लू आर्जीब जीज़वी कलर में आपको पता रहें जाये नहीं पता हो तो आप गूगल कोड कर लेना तो उस पर कुछ पर करके कोड आ जाएंगे तो अभी मैं यहां पर यहां पर मुझे एक कलर कोड देखने को मिला था तो मैं यहां पर इस कलर कोड को पर इसको सेव कर देना है सिर्ज के बाद हम जाते हैं मैं ब्लू इसटेख्स इंस्टेलर हमारे उस एक ऊसेट्स के फोल्डर के नंदर का है तो मारा कर चेंज हो गया है पर आपको चले जाना है Assets folder मतलब जो हमने सब्सक्राइब करें ती उस folder का अंधर जो आपको यहां पर इसका नेम चेंज करना पो जीसे नाम आपको आपको खुद का नाम पर रखना है तब कि अगर ने इस वाले मतलब जो हमने फोल्डर को प्या था उसके अंदर आपको एक अब को लोकल फाइल ओले फोल्डर क्लिक करना और अंदर चले जाना अपर आपको एक युव एस वाला देखने को मिल भाश्य उसी को रखना है वाकिस सब अलग-अलग लेंगविज में आपको नाम क्या रखना चीज है वह सब चीज था तो यूएस वाली लेंगवेज में च तो आपको replace all पर click करके इसको भी save कर देना है इसके बाद आप इसको install करने जाओगे तो आपको एक error देखने को मिलेगा देखो error आएगा क्योंकि आपने यहां से इसको install कर रहे तो इसके file missing बताएगा क्योंकि क्या हुआ कि आपका पूरा-पूरा यहां से जो install डाउंलोड किया ता उस वाले installer पर आपको चले जाना है इसको आपको install कर लेना है लेकिन आप जैसे इंस्ट्रॉल कर ले उसके पहले आपको यहां से फीर से temporary folder को open कर लेना है तेंप्रेरी एक फोल्डर हैं यह संग्वर्स वाला जा किए कर गया कर दे टाना था पर क्लिक है जो हमारे दुसरा फोल्ड ने था पडोंे देल यह समय टीच जाना कि यह सब फोल्डर को पैस्ट्रक्ष ओर रहा होат था डिखे मैं चिक्राइब करने। और है सब्सक्राइब कर से निई सब्सक्राइब आपको अजोचर टा निकाल न होटा है तो आपको यह लुआ है तो आपने ऊच्छी सब्वार्डै है। नी फोल्डर हमने बनाया था पहले उसके अंदर आपको जाना हो यहाँ पर फिर से इसको इंस्टोल और पर आपको क्लिक कदने तो यहाँ पर अपने लौट जा चुआ ऑप्शन आचखा वाल पीसली बार इसको इंस्टोल किया था अब यह क्या आपके दोसके बाता हो देखो ट्राइ करूंगा अर ह 오래 तरीके में आपको बता हुं तो आपको सब से पहले टेमप फाइल को ऊपन कर लेंगे उसके बाद आपको ओरीजनल अरी इस्टोलर रहता है आपका उसको आपको इंस्टोल कर प्रिपलेस कर सकते हो उशके बाद आप जे से इंस्टेलर बे क्लिक करओंगे तो आपकर इंस्टोलर बेर आपके जो भी आपने फॉटो सहथए वो रिपलेस हो जाएंगे उन फोटो के साथ आज को वीडियो में बस कुछ आप n भी मिलते हैं नेक्स तुइटो में थेंक्स फ झालो दिंगा